यूक्रेन के Chernobyl न्यूक्लियर प्लांट से इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का कांटेक्ट पूरी तरह से टूट गया है। Chernobyl न्यूक्लियर प्लांट में लगे सुरक्षा उपायों के निगरानी सिस्टम की जानकारी आईएईए तक पहुंच नहीं रही है। इसकी वजह से बताना यह मुश्किल हो गया कि इस प्लांट में रेडियो एक्टिव रेडिएशन का लेवल फिलहाल क्या है। यह न्यूक्लियर प्लांट पूरी तरह से रूस के कब्जे में आ गया है और रूसी फौज ने निगरानी सिस्टम का डेटा आईएईए को भेजना भी बंद कर दिया है। न्यूक्लियर प्लांट में रेडियो एक्टिव वेस्ट की मॉनिटरिंग के लिए सिस्टम लगाया जाता है, जो आईएईए को ये डेटा भेजता रहता है कि वहां पर रेडिएशन का स्टेटस क्या है। वैसे आपको बता दें कि जो आप Chernobyl के जिक्र हम कर रहे हैं, Chernobyl पर 24 तारीख को ही रूस ने कब्जा कर लिया था। यहां हादसा हुआ था उन्नीस सौ पिचासी छियासी के दौरान और उसके बाद से ये पूरी तरह से बंद पड़ा हुआ है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।